हेलो बच्चों, मैं सभी का स्वागत करता हूँ Physics Gyaan Mukesh Nayak चैनल पे। बहुत सारे बच्चे की डिमांड थी कि Eklavya batch में फिजिक्स, मैथ्स एंड केमिस्ट्री पढ़ाने वाले टीचर तो है, लेकिन क्या सर बायो के लिए टीचर अवेलेबल होगा? इस सभी स्टूडेंट के लिए जवाब बोल के हम लोगों ने इंट्रोड्यूस कर रहे हैं आज बायो के टीचर को। और हम लोग बता रहे बच्चों कि हमारे पास एकलव्य जो बैच है, इस Eklavya batch में जितने भी टीचर होंगे वो पीजी मतलब पोस्ट ग्रेजुएशन, जिनका एमएससी हो चुका है, जिनका बीएड हो चुका है, मतलब एक ऑथेंटिक टीचर को हम लोग इंट्रोड्यूस करना चाहते हैं Eklavya batch के थ्रू। तो ऐसे ही टीचर को मैं यहां पे इनवाइट करूंगा, हमारे Anup Pot Katare sir. Welcome sir.
Hello बच्चों, how are you all?
तो बच्चों, हम लोग अभी फिलहाल में आपके लिए वन शूट लेक्चर ओनली देने वाले हैं।
Yes sir.
One shoot lecture का मतलब यह होता है कि ओनली ऊपर ऊपर से पढ़ाएंगे। इसका मतलब क्या है, जिन बच्चे की पढ़ाई हो चुकी है वही बच्चे ये समझ सकते हैं, नहीं तो बोलेंगे सर ऊपर ऊपर से चल रहे हैं आप, हमारे तो ऊपर जा रहा है, क्या करेंगे।
Yes sir.
नहीं बच्चों, अगर आपकी पढ़ाई हो चुकी, क्योंकि हम लोग इसमें सीईटी NEET लेवल के क्वेश्चंस को उठाने वाले हैं और साथ में आप लोगों को कॉन्सेप्ट की अप्रोच देंगे ओनली इसमें।
उठाने वाले हैं। Yes, that is the main point.
correct है, Yes, approach देंगे। आप बोलेंगे सर इसको organism को डिटेल्स में पढ़ाओ। अगर आप लोग चाहते हो इतना प्यार अगर इस चैनल को मिल जाता है तो वो भी लेक्चर सर अपन डन करेंगे, वो भी लेक्चर बनाएंगे।
Sure short करेंगे सर।
लेकिन
आप हमको इसके ऊपर कमेंट भेज सकते हैं जो भी है, जिन बच्चों को इसको डिटेल चाहिए हम इसका डिटेल भी आपको बना के देंगे।
हाँ, उसके साथ में बच्चों सर का खुद का एक दस साल का एक्सपीरियंस है। सर औरंगाबाद में बहुत बड़ी बड़ी कोचिंग क्लासेस है, आईसीडी जैसी कोचिंग क्लासेस है और भी बहुत सारे क्लासेस है जो कि औरंगाबाद में बहुत सारी फेमस क्लासेस है। उस क्लासेस में सर खुद टीचिंग करते हैं। NEET का एक्सपीरियंस है, NEET भी पढ़ाते हैं चार पांच साल से, नियर अबाउट जब से NEET चालू हो चुकी है वहां से एक्चुअल में सर का एक्सपीरियंस बहुत अच्छा है। शायद मुझे लगता है सभी बच्चे इतना प्यार करेंगे सर आपको कि हर बच्चा बोलेगा महाराष्ट्र में बाय के लिए ओनली अनूप सर चाहिए। तो सर प्लीज स्टार्ट कर दीजिए।
चलो, thank you sir, thanks for your all welcome. Hello बच्चों, कैसे हैं सब लोग? तो जैसे सर ने बताया, सर की और मेरी बात हुई थी कि सर बायो के लिए आप आओ, तो थोड़ा सा हमने अभी स्टार्ट करने का सोचा है। जितना आप लोगों का प्यार हमको मिलता रहेगा उतना हम इसको आगे प्रोसेस करते चलेंगे। अभी हम स्टार्ट कर रहे हैं बेसिकली वन शूट लेक्चर से। जैसे आपको पता होता है कि वन शूट लेक्चर मतलब क्या होता है कि सभी टॉपिक को स्पेसिफिक टाइम लिमिट में कवर करना होता है। ओके, तो जो बच्चे का पहले से थोड़ा सा पढ़ाया हुआ है, जिन्होंने थोड़ा पढ़ चुका है, उनका रिवाइज इसमें फटाफट हो जाएगा। अगर आप चाहते हो हम इस सेक्शंस को और थोड़ा डीप लेवल में लेके जाए, थोड़ा सा और आपको नॉलेज चाहिए, जैसे नॉलेज एक कंसेप्चुअल चाहिए, तो वो भी हम आपके लिए कर सकते हैं। आप इसके ऊपर आप आराम से कॉमेंट कर सकते हो। तो चलो मुझे लगता है कि आज ये मेरा फर्स्ट लेक्चर है आप लोगों के साथ में, तो आप लोगों को भी बहुत सारा मजा आ जाए और हमारी जो भी बॉन्डिंग है वो बहुत अच्छे से बन जाए। तो चलो हम एक सिंपल सा एक कंसेप्चुअल चैप्टर लेते हैं, that is called as the organism and population. बहुत अच्छा टॉपिक है, बहुत सिंपल है और इसके ऊपर हर साल क्वेश्चंस बने हुए हैं। ओके, अगर हम सीईटी की बात करें तो हमेशा इसके ऊपर क्वेश्चन आते हैं। तो चलो सबसे पहले बात करते हैं बेसिकली organism and population. अब ये दोनों जो स्पेसिफिक कंसेप्ट है या दोनों जो वर्ड्स है ये एक दूसरे से काफी रिलेटेड है। जैसे हम बात करते हैं, देखो हमने क्या बोला है कि लिविंग वर्ल्ड ये सभी का सभी, मतलब ये चैप्टर बेसिकली आप लोगों को पता ही होगा इकोलॉजी से बेस करता है। इकोलॉजी के जो चैप्टर्स है हमारे ट्वेल्व के पार्ट्स में उसमें ये है। अभी देखो लिविंग वर्ल्ड में जो भी है, मतलब लिविंग वर्ल्ड मतलब क्या होता है बच्चों, जो भी हमारे आजू बाजू का जो भी सराउंडिंग है, एनवायरमेंट है, हैबिटेट है, ओके, ये सभी कुछ है। So that is the point, उसी को हम बोलते हैं लिविंग वर्ल्ड। अभी इस लिविंग वर्ल्ड के अंदर कौन सी कौन सी बेसिक चीजें आने वाली है, तो सबसे पहले क्या आते हैं भाई, मैक्रोमोलिकुल्स। मैक्रोमोलिकुल्स मतलब क्या, जिन चीजों से हम लोग बने हुए हैं या कोई भी organism बनता है। ओके, जैसे हमको पता है नंबर ऑफ सेल्स से बनता है, मैक्रोमोलिकुल से सेल, सेल से फिर ऑर्गन बनते हैं। जैसे देखो हमने यहाँ पे आपके लिए हिरार्ची बना के रखी है, जस्ट एक simple words, that is macromolecule, macromolecules are the cell. जैसे आप लोगों को पता है cell is a structural and function unit of life, okay, that is called the cell. जब ग्रुप ऑफ सेल बन जाता है तो एक टिश्यू हो जाता है, ओके, टिश्यू, टिश्यू से टिश्यू सिस्टम जन्म लेती है और टिश्यू सिस्टम से स्पेसिफिकली ऑर्गन्स बनते हैं। फिर ऑर्गन्स बना के एक सिस्टम बनाते हैं, that is हम उसको क्या बोलते हैं, ऑर्गन सिस्टम। और यही ऑर्गन सिस्टम बाद में एक हाईली डेवलप्ड ऑर्गेनिजम्स को बनाता है। ओके, जैसे हम लोग हो गए, जैसे हम लोगों को पता है कि we are very much complex, वैसे हम जैसे ही बहुत सारे लिविंग क्रीचर है इस इकोसिस्टम में। ओके, और यही ऑर्गेनिजम्स जो है डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स मिलके एक पर्टिकुलर पॉपुलेशन को बनाते हैं। भाई पॉपुलेशन मतलब क्या होता है, when different species are living together in a particular geographical area, उसका नाम होता है पॉपुलेशन। देख लो एकदम वेरी सिंपल है। और जब बहुत सारी पॉपुलेशन इकट्ठा रहती है तो ये बन जाता है हमारा ecosystem. Okay, that is called as the ecosystem. ये वर्ड को ध्यान में रखना, बहुत बार आने वाला है हम लोगों के लिए कि when number of populations are living together, okay, वो भी उनके साथ आता है। और बहुत सारे इकोसिस्टम मिलके एक वर्ड आता है, हमको बोलते हैं, जिसको हम बोलते हैं बायोम। ओके, अभी बायोम क्या है, बायोम को भी हम थोड़ा सा पढ़ेंगे जब इसके बाद पढ़ेंगे। तो ये जस्ट इंट्रोडक्शन है कि फिर से देख लेते हैं एक बार living world, macromolecule, tissue, cell, tissue, organ, organ system, organisms, फिर पॉपुलेशंस, फिर इकोसिस्टम और फिर बायोमी। हमको पता भी है कुछ टाइप के बायोमी होता है, that is more बायोमी के अंदर आता है इकोसिस्टम। इसके ऊपर क्वेश्चंस आ चुके हैं सीईटी के अंदर, ठीक है। अभी जैसे ही हम इकोलॉजी की बात करते हैं, ये वर्ड हमको किसने दिया, ओके, तो जैसे हमने यहाँ पे बात की हुई है इकोलॉजी the term, एक बंदा था हैकेल नाम का, इनको बोलते हैं सर Ernst Haeckel. Okay, इन्होंने सबसे पहले हमको इस वर्ड का प्रॉपर मीनिंग दिया। लेकिन ये पहले बंदे थे क्या कि जिन्होंने हमको इकोलॉजी ये वर्ड दिया? नहीं, इनसे पहले भी एक ऐसे साइंटिस्ट हो चुके हैं जिन्होंने इस वर्ड का इंट्रोडक्शन दिया है। उनका नाम है Ritter. Okay, so that is called as the Ritter. ये वर्ड ध्यान में रखना, ही फर्स्ट कॉइन द टर्म। इन्होंने सबसे पहले इकोलॉजी ये टर्म को कॉइंड किया है। मतलब सबसे पहले राइटर, उनके बाद आ गया हैकल, उनका बेसिकली 1834 से 1990 है। ओके, अब यहां पे देखो बहुत सारे बंदों को एक कंफ्यूजन रहता है कि सर जैसे ही हम कोई बात करते हैं फादर ऑफ इकोलॉजी की इंडिया के हिसाब से, ओके, तो सबको एक नाम तो पता होता है, कौन भाई? Ramdev Mishra. Okay, he is a Ramdev Mishra, he is a basically what? Father of Indian ecology. ये देखना, बात ध्यान पे रखना, father of Indian ecology. But जब हम इंडिया के बाहर की बात करते हैं तो who is the father? So Eugene Odum is the world father of ecology, that is the concept. ये ऐसे पहले थे जिनको फादर ऑफ इकोलॉजी वर्ल्ड में पॉपुलराइजेशन मिला। इनके नाम पे सबसे पहले एक इंस्टीट्यूट भी बना है, okay, that is called as the institute of ecology. एक ऐसा पहला कॉलेज वर्ल्ड में बन गया इनके ही नाम से, that is called the Odum school of ecology. देखो यहाँ पे नाम लिख के देता हूं, आ जाओ, ये बस थोड़ा सा इंट्रोडक्शन है। Okay, Odum school of ecology. Okay, और sir Ernst Haeckel, Ritter, Ritter के बाद में हैकेल, हैकेल एक जूलॉजिस्ट थे, ये भी बात ध्यान में रखना। Okay, he is basically zoologist. पता होना चाहिए थोड़ा सा साइंटिस्ट लोगों के बारे में, क्योंकि जेनेटिक्स के और इकोलॉजी के साइंटिस्ट के नाम बेसिकली एग्जाम में पूछते हैं। ओके, रामदेव मिश्रा सर के ऊपर क्वेश्चन आया तो ध्यान रखना आप लोगों, he is the father of Indian ecology, ठीक है। और Eugene Odum, Eugene Odum is the father of world ecology. That is, अभी इकोलॉजी में there are number of levels, four levels हमने यहाँ पे बात करी है। पहली लेवल है organism. अभी organism क्या है? Very basic unit of ecology. क्या बात करेंगे हम? बेसिक यूनिट ऑफ इकोलॉजी। ये बेसिक यूनिट होता है, कोई भी organism के बिना ना कोई इकोसिस्टम या इकोसिस्टम जन्म नहीं ले सकती। ऑर्गेनिजम्स हमेशा बेसिक लेवल पे होता है। जैसे हमारे बॉडी की अगर हम बात करते हैं तो सेल कैसा है, स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट है, तो वैसे ही organism ये बेसिक यूनिट होता है कोई भी इकोलॉजी का। अभी organism ही आगे बढ़ के क्या बनाते हैं, Population बनाते हैं, हमको तो पता ही है ये बात। Okay, that is the population. There are number of individual या स्पेसिफिक स्पेसीज के इंडिविजुअल बना के एक Population जन्म लेती है। Population ही आगे फिर से कम्युनिटी बनाती है, ऐसा हम इसको बोल सकते हैं कि फिर डिफरेंट डिफरेंट स्पेसीज आएंगी, पॉपुलेशन पर्टिकुलर स्पेसीज का आएगा, कम्युनिटी नंबर ऑफ स्पेसीज की आएगी, और ये सभी बन के क्या बनाती है बाद में, एक बायोम बनाती है। ओके, बायोम बनाती है। बायोम में क्या रहता है, एक स्पेसिफिक लेवल के organism और प्लांट जिनके कुछ सिमिलर कैरेक्टर है वो पर्टिकुलर जगह में साथ में रहते हैं। ये फिर से आने वाला है, हम इसके ऊपर थोड़ा फिर से डिस्कस करेंगे, तो ध्यान में रखना what we are discussing. There are four levels of ecology. First is organism, second is the population, third is communities and fourth is biome. Biome is also another, यहाँ पे मैंने एक वर्ड लिख के रखा है, ध्यान में रखना, is a large community. Okay, बहुत सारी चीजें होंगी यहाँ पे, ठीक है। चलो हाँ, चलो बच्चों, सो now biome के बारे में बात करते हैं। जैसे हमने लास्ट यहाँ पे छोड़ा था बायोम, तो बायोम के अंदर भी कुछ कंपोनेंट्स आते हैं। बायोम में थोड़ा सा बिगर लेवल पे इकोसिस्टम का पार्ट रहता है। बायोम मतलब चीज क्या है, देखो मैं एक सिंपल सा डेफिनेशन बोलता हूँ, रादर देन हर एक बुक में कुछ ना कुछ कॉम्प्लेक्सेस रहते हैं या कॉम्प्लेक्स डेफिनेशंस रहते हैं जो बच्चों को रिमेंबर करने के लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट रहता है। तो सिंपल बायोम मतलब क्या है, वेयर प्लांट एंड एनिमल जिनका सिमिलर लाइफ स्पैन है, ऐसे प्लांट एंड एनिमल एक जगह पे रह रहे हैं या पर्टिकुलर लोकेशन में रह रहे हैं जिनका सिमिलर लाइफ स्पैन है। What is the point? Similar life span. बस इतना सारा वर्ड तुम याद में रख लो, बायोम के बारे में टेंशन लो। अब बायोम के अंदर देयर आर सर्टन कंपोनेंट्स या सर्टन लेवल्स बोल दो जो आते हैं। ओके, कौन से कौन से आ रहे हैं भाई यहाँ पे, जैसे हमने यहाँ पे राइट डाउन करके रखा है। What is the first one is a desert. Okay, अभी डेजर्ट में हमको पता है कि क्या होता है, high temperature is the main thing. Okay, जहां पे टेम्परेचर ज्यादा रहता है और जो भी स्पेसीज लेवल है ये यहाँ पे मिनिमाइज रहते हैं या number of species are less. Okay, that is the point, क्योंकि टेम्परेचर फ्लक्चुएशंस बहुत रहता है। ये पहला बायोम हो गया। फिर दूसरा बायोम के बारे में बात करते हैं, टुंड्रा। अभी देखो मैंने यहाँ पे आपके लिए कुछ सिंपल सा करके रखा है, बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, सर ट्रॉपिकल क्या है, टेम्परेट फॉरेस्ट क्या रहता है, सर फिर ये टुंड्रा क्या है। Okay, that is many things comes into the बच्चों के दिमाग में आते रहते हैं। Okay, so what is the tundra? Tundra मतलब एक पर्टिकुलर जगह का नाम रहता है जहां पे टेम्परेचर लो रहता है और शॉर्ट ग्रोइंग प्लांट रहते हैं, मतलब प्लांट का हाइट रहेगा छोटा और टेम्परेचर रहेगा परमानेंटली लो, मतलब थ्रू आउट द ईयर यही कंडीशन रहेगा इस लोकेशन का। सो, जब ऐसे लोकेशन हमको मिलते हैं तब हम उनको उनसे बोल देते हैं टुंड्रा। देखो यहां से आपको बहुत सिंपल से समझ जाएगा कि चीज क्या है। ओके, ग्रासलैंड जैसे उसका नाम ही सजेस्ट कर रहे हैं कि बेसिकली अबेंडेंट ग्रासेस इस लोकेशन पे पर्टिकुलरली प्रेजेंट होंगे, that is called as the grassland. फिर हम बात करते हैं टेम्परेट फॉरेस्ट और ट्रॉपिकल फॉरेस्ट, जो बच्चों के मेन हर साल कंफ्यूजन की चीज होती है। तो देखो एक सिंपल सा लॉजिक है यहाँ पे। टेम्परेट फॉरेस्ट में क्या होता है अभी, मॉइस्ट समर होता है और कूल विंटर होता है।
मतलब क्या होता है, यहाँ पे मॉइस्ट समर रहेगा। ओके, जैसे बॉम्बे में क्लाइमेट होता है ना, मॉइस्ट रहता है, ज्यादा पसीना आता है, सो सिंपल यहाँ पे मॉइस्ट समर रहेगा और विंटर जो होगा वो काफी कूल होगा। ओके, और फिर अगर ट्रॉपिकल की बात करेंगे तो यहाँ पे मोर रेन होगा और यहाँ पे कभी भी ड्राई सीजन नहीं होगा। अभी इसमें और एक पॉइंट लो सकते कि प्लांट लीव्स, शेडेड लीव्स भी करते हैं, अपने पत्तों को भी गिरा देते हैं, ये भी आ जाएगा। ओके, सो तो ट्रॉपिकल की बात करते हैं, more rain and no dry season. यहाँ पे पानी का, बारिश का जो मात्रा है वो काफी हाई होगा और यहाँ पे पर्टिकुलरली कोई ड्राई सीजन नहीं होगा, मतलब साल भर थोड़ा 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 बारिश भाई टाइम टाइम पे आता ही रहेगा। Okay, so that is basically the tropical. तो ये आप इसको ध्यान में रख लेना बुक में, ये सिर्फ इनके नाम है, पूरा क्लासिफिकेशन नहीं है। तो हमने इसको क्या बहुत अच्छे से शॉर्ट करके दे दिया आप लोगों को कि ये tropical, temperate, grassland, tundra, desert, ये क्या हो गई भाई, कंपोनेंट ऑफ बायोम हो गए बच्चों, ये ध्यान में रखना, this is basically the biome. Okay, अभी हमारे बुक में एक चार्ट दिया है, अगर हमारा स्टेट बोर्ड है हम फॉलो करते हैं। ओके, बहुत सही सिलेबस बनाया है, नया syllabus. Okay, so habitat and niche. Okay, तो हैबिटेट क्या चीज है, हम लोगों को हैबिटेट तो पता होता है, बट नीश क्या चीज है, सबसे पहले देख लो अभी हैबिटेट और नीश का कुछ डिफरेंशियल पॉइंट। ओके, ये भी इंपॉर्टेंट रहता है, बहुत बार क्वेश्चन आ जाता है। हैबिटेट क्या है, area where species lives and interact with each other, मतलब ऐसी जगह जहां पे स्पेसीज अपने एक दूसरे के साथ में रह रही है, मतलब नंबर ऑफ स्पेसीज अलग अलग, मतलब भाई उसी जंगल में शेर भी रहेगा, चीता भी रहेगा, डियर भी रहेगा, एलिफेंट भी रहेगा, ऐसा। तो that is basically the habitat, और वो एक दूसरे से इंटरेक्ट भी करते रहेंगे। तो एक जंगल मतलब क्या हो गया, उनका हैबिटेट हो गया, जैसे हमको पता ही है एट नाइन से हम इसको पढ़ते आ रहे हैं। भाई नीश क्या है भाई, how organism live in the niche, मतलब ये नीश मतलब एक ऐसी जगह कि वो खुद लाइफ अपनी कैसे बिता रहा है। देखो अगर ये कंफ्यूज हो रहा है ना, मैं और एक वर्ड बताता हूं। देखो हैबिटेट मतलब क्या होता है कि सिंपल सी बात है कि जैसे हम बात करते हैं कि वो समझो कोई बंदा है, देखो एक सिंपल एग्जांपल बताता हूँ कि वो भाई कैसा रह रहा है, अपने आजू बाजू वालों के साथ कैसा इंटरेक्ट कर रहा है, उसके नेबर के साथ कैसा इंटरेक्ट कर रहा है, अपने कलीग के साथ कैसा इंटरेक्ट कर रहा है, तो that is all comes into the habitat. मतलब ये भाई स्पेसीज हो गया डिफरेंट डिफरेंट, ठीक है। अभी नीच मतलब क्या भाई, वो खुद कैसा जी रहा है, खुद का लाइफ। ओके, मतलब वो खाने के लिए कहाँ जा रहा है, वो भाई मीटिंग करने के लिए कौन सा पार्टनर को ढूंढ रहा है, वो फूड उसका कैसा सर्च कर रहा है, ये सभी चीजें जो है वो नीश के अंदर आएगी। और niche is a component of habitat, इस ये हैबिटेट का कंपोनेंट है बेसिकली। तो how organism live in the niche, that is the point. मतलब क्या कि भाई बंदा ये जहां पे जी कैसे रहा है, दैट इज द पॉइंट. मतलब नीश के अंदर वो कैसा रह रहा है, खाना कहाँ खा रहा है, पानी कहाँ पी रहा है, रह कहाँ रहा है, ओके, अपना फैमिली कैसे बना रहा है, so that is called as the niche. देखो अभी ये इतना सिंपल हो गया, क्लियर। आ जाओ नेक्स्ट पॉइंट क्या है, मैंने अब भी बोला इसके अंदर निश आएगा, हैबिटेट के अंदर निश आता है, बट निश के अंदर कुछ नहीं, क्योंकि वो पर्टिकुलरली उस इंडिविजुअल से रिलेटेड है। That is the point. Okay, अभी यहाँ पे क्या होता है भाई, कोई भी हैबिटेट है, देखो एक सिंपल सा बात है, टेम्परेचर से, रेनफॉल से और कोई भी अदर फैक्टर से हमेशा इफेक्टेड होगा। बारिश नहीं हुई, बेचारे को खाने को नहीं मिलेगा, हैबिटेट छोड़ के दूसरी जगह चले जाएगा, माइग्रेट हो जाएगा, बहुत सारी चीजें होती है। ओके, तो ये सभी चीजें किसी भी एनिमल के हैबिटेट के ऊपर क्या डालती है भाई, असर डालती है। ओके, मतलब क्या बोलेंगे हम, अफेक्ट डालती है। That is a simple word. Okay, तो ये अफेक्ट करेगा ये सभी चीजें जो हमने यहाँ पे लिखा है। ओके, लेकिन निश में क्या होता है, flow of energy from one to another, भाई ये उसका ग्रेडियंट लेवल कौन सा है इकोसिस्टम में, दैट इज डिपेंडिंग ऑन, मतलब वो कैसा है, एटोट्रॉप है, हेटेरोट्रॉप है, किस बंदे के ऊपर जी रहा है, उसके ऊपर कौन जी रहा है, दैट इज ऑल, मतलब फ्लो ऑफ एनर्जी कैसे जा रही है। Okay, so that is the niche. Fourth point आ जाओ, सपोर्ट न्यूमरस स्पीसीज। अभी हमको पता है जंगल में तो बहुत सारे स्पीसीज रहते हैं, तो जंगल इज हैबिटेट है, तो बहुत सारे स्पीसीज को सपोर्ट करेगा, that is the point. Okay, लेकिन नीश क्या है भाई, सिंगल स्पेसिस। क्या बात कर रहे हैं हम, सिंगल स्पेसिस, क्योंकि वो अकेला ही है और अकेला कहां कहां जा रहा है वही तो नीश है, कहां खाना खा रहा है वही तो नीश है, that is the point. Habitat क्या है, एक फिजिकल प्लेस है। ओके, जंगल जैसा या कोई और जगह जहां पे कोई रह रहा है, कोई पोलर, जैसे पोलर बियर होता है पोलर में रह रहे हैं, उनका हैबिटेट वो हो गया, दैट इज द पॉइंट. लेकिन ये क्या है, ये एक्टिविटी परफॉर्म बाय organism है कि वो भाई कौन सा एक्टिविटी कर रहा है, चल रहा है, फिर रहा है, दौड़ रहा है, अर्बोरियल है, पेड़ पे है, एक्वेटिक में है, टेरेस्ट्रियल में है। So that is all about the habitat and the niche. Get it? चलो चलो बच्चों, so now we are going to discuss about the type of niche. Okay, ये भी हमारे बुक में दिया हुआ है कि डिफरेंट टाइप्स ऑफ निश क्या है। तो देखो हमने यहाँ पे बात करते हैं स्पेशल और हैबिटेट निश। स्पेशल और हैबिटेट निश क्या होता है भाई, this is the basically physical space occupied by organism. ये कौन सा फिजिकल स्पेस उस organism ने हैबिटेट के अंदर लिया है, मतलब physical space occupied by organism. बहुत ही सिंपल डेफिनेशन है, एकदम से फट से याद हो जाता है। जैसे इसका नाम ही है, क्या है, हैबिटेट निश। हैबिटेट का मतलब होता है कि वो पर्टिकुलर जगह पे कहां रह रहा है। So that is physical space occupied by organism. जैसे मैं यहाँ पे खड़ा हूं, so this is my physical space, ये जिसको मैंने ऑक्यूपाई करके रखा है, तो ये मेरा हो जाएगा अभी थोड़ी देर के लिए समझने के लिए। Okay, so that is basically habitat niche या स्पेशल निश। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं ट्रॉपिक निश की। ओके, जैसे मैंने अभी बताया तुम लोगों की कि वो बंदा ट्रॉपिक लेवल में कहां पे आ रहा है, तो उसी को हम बोलेंगे उसका trophic niche. Particular trophic level पे कौन सा आ रहा है, फूड चेन में कहा है भाई, फ्लो ऑफ एनर्जी कैसा चल रहा है उसके पास, तो okay that is called at the particular trophic level में आएगा ट्रॉपिक निश। अभी बात करते हैं मल्टी डायमेंशनल और हाइपर वॉल्यूम निश। मैक्सिमम बंदे यहाँ पे कंफ्यूज रहते हैं कि सर ये होता क्या चीज है।
देखो एकदम सिंपल है, यहां पे नंबर ऑफ एनवायरमेंटल फैक्टर को, कौन से एनवायरमेंटल फैक्टर भाई, दोनों, कौन से भाई, बायोटिक भी मतलब जिंदा जो है, ओके, एंड अबायोटिक भी, इनको कंसीडर किया जाता है। ओके, बायोटिक और अबायोटिक फैक्टर को कंसीडर किया जाएगा। ओके, और जो रिजल्टिंग स्पेस होगी उसको हम हाइपर वॉल्यूम बोलते हो। ओके, और ऐसा माना जाता है, ओके, दैट इज परसीव्ड का मतलब होता है मानना, ओके, कि इट इज ह्यूमन माइंड का एक ये है। ओके, मतलब ऐसा मानते हैं इस चीज को कि this is the multi dimensional और हाइपर वॉल्यूम निश। मतलब क्या भाई, सिंपल बात है, नंबर ऑफ एनवायरमेंटल फैक्टर का जो भी स्पेस रहेगा उसी को हम हाइपर वॉल्यूम बता देंगे। That is a very simple one. Okay, अभी और दो टाइप के निश दिया है हमारे बुक के अंदर, that is what are they. Basically एक फंडामेंटल निश दिया है भाई और एक है रियलाइज्ड निश। अभी फंडामेंटल निश का मतलब क्या होता है? फंडामेंटल मतलब नो एग्जिस्टेंस ऑफ कंपटीशन, जहां पे कोई कंपटीशन का लेवल है नहीं। ओके, बट ऐसा कभी भी होता नहीं है। ओके, ये जस्ट कंसेप्ट है, क्योंकि नेचर में हर जगह पे कंपटीशन होता ही है। कंपटीशन मतलब यहाँ पे सभी चीजें अबंडेंट अमाउंट में होगी, मतलब अगर हम फूड की बात करें, ओके, या रिसोर्सेस की बात करें, ये they are abundant one. Okay, no existence of competition, food और रिसोर्सेज वहां पे बहुत सारे हो गए, लेकिन ये सही नहीं होता है, बट फिर भी इसका होता है। अभी देखो एक और टाइप का होता है, दैट इज कॉल्ड, इसका नाम ही क्या है, रियलाइज्ड निश। क्या बोला हमने, रियलाइज्ड निश। अभी इसका नाम क्या सजेस्ट कर रहा है भाई कि ये रियल है। ओके, रियल हो मतलब, मतलब क्या होगा, यहाँ पे कंपटीशन होगी, एग्जिस्टेंस ऑफ कंपटीशन, यहाँ पे कंपटीशन होगी, इसके साथ बहुत सारे बंदे होंगे, किस चीज के लिए, फूड के लिए, रिसोर्सेस के लिए, सभी चीज के लिए, ओके, वाटर के लिए। तो यहाँ पे रियलाइजनेस, तो ये काफी सही है क्योंकि ये सही नेचर में होते रहता है, क्योंकि नेचर में जितना सारा है ना वहां पे कंपटीशन है ही है, हर चीज के लिए जो फिट है, टफ है, वही इसको मिलता है। जैसे हम लोगों ने टेंथ में भी डार्विन थ्योरी पढ़ा होगा, उसमें भी ये कंसेप्ट था, बस यहाँ पे थोड़ा सा एलेबोरेट करा है कि रियलाइज निश है, तो एग्जिस्टेंस ऑफ कंपटीशन और नो एग्जिस्टेंस ऑफ कंपटीशन। चलो बच्चों आ जाओ, बात करते हैं मेजर अबायोटिक फैक्टर। अभी ये मेजर अबायोटिक फैक्टर क्या है, एक थोड़ा सा एलेबोरेटेड कंसेप्ट है, इसके ऊपर बहुत बार क्वेश्चन आ चुके हैं, तो हम इसको पढ़ लेते हैं एक बार कि what are the major abiotic factor. जैसे हमको पता है टेम्परेचर है, वाटर है, सॉइल है, okay, this is all light हो गया उसके अंदर, ये सभी मेजर फैक्टर है जो इकोसिस्टम के ऊपर इफेक्ट डालते हैं। टेम्परेचर ज्यादा हो गया तो इफेक्ट आएगा, बारिश नहीं हुई तो भी इफेक्ट आएगा। ओके, तो there are many more reasons why the ये जो कंपोनेंट है, ये बड़े बड़े कंपोनेंट है जो इकोसिस्टम के ऊपर इंपैक्ट डाल रहे हैं। तो चलो पढ़ लेते हैं सबसे पहले टेम्परेचर। अभी हम लोगों को पता है we have seen vast range of temperature in our system. मतलब क्या, अगर हम बेसिकली अगर मिडवे से जाएंगे, अगर अर्थ का मिडवे है जहां से हमारा बेसिकली जहां पे टेम्परेचर ज्यादा रहता है, बेसिकली जैसे हम ऊपर जाएंगे पोलर रीजन्स की तरफ जाएंगे, ओके, तो पोलर रीजन की तरफ क्या हो जाएगा, जैसे हम इंडिया की बात करते हैं, चलो बात ही वर्ल्ड की बात छोड़ दो, एक इंडिया की बात करते हैं। इंडिया में देखो हम कश्मीर में की तरफ जाते जाएंगे तो वहां पे क्या हो गया, टेम्परेचर लो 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 होते चलेगा। नीचे बीच में जैसे महाराष्ट्र में रीजन में हम रहते हैं, बेसिकली यहाँ पे क्या होता है, हॉट समर होता है, टचेस 45, ओके, सो बेसिकली 45 डिग्री हमारा टेम्परेचर होता है समर के टाइम में, लेकिन विंटर में इतना भी लो नहीं होता जितना होना चाहिए। Okay, so that is basically तो मतलब ये टेम्परेचर का जो फ्लक्चुएशंस है वो थ्रू आउट द सीजन हमारे पास चलता रहता है। तो ये टेम्परेचर के हिसाब से हम हमको खुद को एडजस्ट करते रहते हैं, that is a very basic thing. तो ये जो एडजस्टमेंट जो हम लोग कर रहे हैं उसी हिसाब से इनको कैटेगराइज किया है डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक्स में। Okay, so that is how each and every organism ये सब कुछ करता रहता है। ओके, तो उन्हीं को हम अभी पढ़ने वाले हैं। देखो कंसेप्ट एकदम आसान है, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लैंग्वेज में देते हैं बुक वाले घुमा फिरा के, लेकिन अपन एकदम सीधा भाषा में सीखेंगे भाई। आ जाओ, चलो टेम्परेचर क्या होता है, टेम्परेचर वेरी करता है। ओके, मतलब भाई माइनस से भी चलेगा, निगेटिव टू बहुत सारा 400 डिग्री सेल्सियस तक भी चलेगा, ऐसे बहुत सारी जगह होती है। ओके, मतलब जैसे यहाँ पे मैंने एक वर्ड लिखा है हाइड्रोथर्मल वेंट। भैया हाइड्रोथर्मल वेंट क्या होता है, बेसिकली समंदर के अंदर से गर्म पानी के फव्वारे निकल रहे होते हैं, सिंपल सी बात है। ओके, तो हाइड्रो का मतलब होता है पानी और थर्मल का मतलब होता है टेम्परेचर। देखो एकदम सिंपल है। ओके, मतलब वाटर प्लस हाई टेम्परेचर, ये बात हो गई भाई, तो कोई दिक्कत ही नहीं है। और ये कहां पे सबसे ज्यादा दिखेगा, ऐसी जगह पे गर्म पानी समंदर के नीचे से कहां निकलेगा, जहां पे बेसिकली वोल्केनो का एरिया है। ओके, तो ये बात मेरी ध्यान में रखना, बेसिकली जो वोल्केनिक एरियाज है वहां पे ये मैक्सिममली हमको दिखता है, <coughs> जहां पे कि जो अर्थ के लेवल्स है वो थोड़े से प्लेटोनिक प्लेट्स जिसको हम बोलते हैं वो थोड़े से हिलते रहते हैं। तो वहां पे क्या होता है कि जो भी अर्थ का इनर टेम्परेचर है वो ऊपर आता है और वो गर्म कर देता है। तो ये होता है हाइड्रोथर्मल वेंट। तो यहां पे टेम्परेचर काफी ज्यादा हो सकता है। ओके, वोल्केनो तो हमको पता ही है। और जैसे जैसे हम आगे जाएंगे आर्टिक अंटार्कटिक वहां पे, तो वहां पे वेरिएशंस बहुत ही, टेम्परेचर का वेरिएशन बहुत ही डिक्रीज हो जाएगा, टेम्परेचर लो हो जाएगा। तो इन्हीं हिसाब से इनको भाई कैटेगराइज किया है दो कैटेगरी में। पहला कैटेगरी क्या है, यूरिथर्मल। यूरिथर्मल मतलब क्या भाई, ऐसे कौन से हमारे पास organism है जो टॉलरेट करते हैं वाइड रेंज ऑफ टेम्परेचर को, मतलब खुद का बाहर का टेम्परेचर कितना भी हो लेकिन खुद के बॉडी को उसके हिसाब से टॉलरेट बना लेते हैं। जैसे हम लोग बना लेते हैं, जैसे ठंडी आ गई, जैसे मैंने अभी स्वेटर पहन लिया, ओके, यहाँ पे सर ने एसी चला के रखा है, इसकी वजह से दिक्कत है, नहीं तो कोई टेंशन नहीं, यहाँ पे काफी अच्छा माहौल है। ओके, सो ये क्या है, हमने बना लिए। जैसे अभी समर आ जाएगा हम क्या करते हैं, पंखे चला लेते हैं, कूलर चला लेते हैं, ये सब चीजें करते हैं। तो ऐसे एनिमल्स भी अपने साथ करते हैं, जो भी ऑर्गेनिजम्स है ये सभी करते हैं। तो जो लोग या जो ऑर्गेनिजम्स टॉलरेट करते हैं वाइड रेंज ऑफ टेम्परेचर को, ये ध्यान में रखना, ये टेम्परेचर की बात हो रही भाई, ओके, उनको हमने क्या बोला है, हमने उनको बोला है यूरीथर्मल। ओके, ये बात ध्यान में रखना, उनको हमने बोला है यूरीथर्मल कि वो क्या कर रहे हैं भाई, कि वाइड रेंज ऑफ टेम्परेचर को सस्टेन कर रहे हैं। इसका एग्जांपल्स क्या लिखेंगे हम, बेसिकली मैमल्स, सिंपल सी बात है, बर्ड्स, ये ध्यान में रखना, ये सब कुछ होता है। ओके, बहुत सारे मंकीज, ये सभी आ गए इसमें, मतलब मैमल्स आ गए तो सभी आ गया, तो ये सब कुछ लोग ये कर रहे होते हैं, जिनको हम क्या बोलते हैं, यूरीथर्मल बोलते हैं। अभी कुछ ऑर्गेनिजम्स ऐसे भी होंगे जो इतना सारा जो टेम्परेचर फ्लक्चुएशंस है वो सहन नहीं कर पा रहे होंगे, ऐसा भी कुछ ना कुछ चीजें होंगी, तो उनको हमने डाल दिया एक कैटेगरी में, उनको हम बोल देते हैं स्टेनोथर्मल। स्टेनोथर्मल मतलब चीज क्या है भाई, कि टॉलरेट नैरो टेम्परेचर, मतलब इनका टेम्परेचर का टॉलरेंस कितना रहेगा, ज्यादा से ज्यादा टेन डिग्री सेल्सियस। मतलब अगर कोई ट्वेंटी डिग्री में रह रहा है और सडनली वहां पे थर्टी डिग्री हो गया तो वो उतना सह लेगा, लेकिन अगर थर्टी फाइव हो गया तो, तो उसको तकलीफ हो जाएगी, उसके बॉडी में कुछ ना कुछ फिजियोलॉजिकल चेंजेस चालू हो जाएंगे। एक तो वो हैबिटेट छोड़ देगा, जगह छोड़ देगा या माइग्रेट हो जाएगा। That is a simple concept, देख लो एकदम आसान है मक्खन। ओके, तो स्टेनोथर्मल मतलब क्या है कि भाई ज्यादा टॉलरेट नैरो रेंज में कर रहा है, ज्यादा अगर टेम्परेचर बढ़ गया तो बंदा सस्टेन नहीं कर पाएगा। ऐसे जो बंदा आएगा, या समझो बंदा मतलब भाई organism की बात हो रही है, आप ध्यान रखना, ओके, इसको हम बोलते हैं स्टेनोथर्मल। तो एक हो गया यूरीथर्मल जो क्या कर रहा है, वाइड रेंज को टॉलरेट कर रहा है, और दूसरा क्या हो जाएगा भाई, stenothermal. Okay, so that is the basic point. Okay, अभी हम दूसरा कंपोनेंट जो है किसका, भाई हम बात किसी कर रहे हैं, बायोटिक अबायोटिक फैक्टर की बात कर रहे हैं, वाटर की बात कर लेते हैं। ओके, तो वाटर में क्या आएगा, अभी देखो वाटर में क्या क्या आता है, सभी एक्वेटिक आता है, जितने भी सारे फिशेस है, एक्वेटिक प्लांट्स है, एक्वेटिक एनिमल्स है, वो सभी कहाँ पे आएंगे भाई, वाटर के अंदर आएंगे। ओके, तो एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स आ रहा है, इनका डिपेंड किस पे ऊपर रहता है, मेन कंस्टिट्यूएंट क्या रहता है इनके अंदर, बेसिकली केमिकल कंपोजिशन और वाटर का पीएच क्या है, उस हिसाब से ये रहेंगे। अभी देखो वाटर भी बहुत सारे टाइप के हमारे पास, जैसे फ्रेश वाटर हो गया, ब्लैकिश वाटर हो गया, ओके, सी वाटर हो गया, सलाइन वाटर हो गया, ऐसे बहुत सारे वाटर के टाइप रहते हैं। तो ये किसके ऊपर डिपेंड करते हैं, हम इसको कैसे कैटेगराइज करते हैं भाई, उनमें सैलिनिटी कितना है, मतलब वो कितना खारा है, सिंपल सी बात है। इस सीक्वेंस से हम इसको बनाते हैं। तो फ्रेश वाटर में क्या होगा, सबसे कम खारापन होगा, मतलब वो मीठा लगेगा खाने में, जैसे हम पानी पीते हैं, कुएं का पानी पीते हैं, तालाब का पानी पीते हैं, नदी का पानी पीते हैं, तो वो सभी चीजें किसमें आ जाएंगी, फ्रेश वाटर में आ जाएंगी। ओके, तो इसके बाद क्या होता है, ब्लैकिश वाटर होता है। ब्लैकिश वाटर मतलब क्या भाई, फ्रेश वाटर और समंदर के पानी का बीच वाला सेक्शन होता है जिसको हम ब्लैकिश वाटर बोलते हैं। लिख के देते हो तो यहाँ पे ध्यान रखो, भूलना मत इसको। ओके, चलो मैं क्या करता हूँ, इसको तुमको यहाँ पे लिख ही देता हूँ कि कैसा सीक्वेंस आ रहा है। देखो अभी यहाँ पे ध्यान देना। ओके, तो पहला क्या है भाई, फ्रेश वाटर आ गया। ये सब सैलिनिटी पे डिपेंड करेगा बच्चों, ध्यान रखना। दूसरा चीज क्या है, फ्रेश वाटर के बाद ब्लैकिश वाटर बोलते हैं हम इसको। ओके, तीसरा चीज क्या होता है, सी वाटर, सिंपल वाटर, मतलब यहाँ पे सैलिनिटी ज्यादा होगा। और थर्ड वाला जो पॉइंट होता है, अभी देखो यहाँ पे एक पॉइंट लिखा है हमने, हाइपर सलाइन लगून्स, ये आता है सी वाटर के बाद में, हाइपर सलाइन लगून्स, तरीके लगून। <laughs> ओके, सो इसको ध्यान रखना। ओके, हाइपर सलाइन लगून मतलब समंदर से भी ज्यादा खारा पानी, यहाँ पे भी है, यहाँ पे वर्ड लिखा हमने, इसको याद रखना। अगर एमसीक्यू आया तो पता होना चाहिए, समंदर से भी खारा पानी। तो भाई पहला आएगा फ्रेश वाटर, दूसरा ब्लैकिश वाटर, तीसरा सी वाटर, चौथा हाइपर सलाइन लगून। इसका सीक्वेंस दिमाग में बाद में रखना, मतलब कुछ भी क्वेश्चन आया तो भाई अपना रेडी है। ओके, तो सैलिनिटी के हिसाब से हमने इसको ऐसा कैटेगराइज किया है। कैसा भाई, सबसे मीठा पानी, थोड़ा सा खारा पानी, बहुत खारा पानी, बहुत ज्यादा खारा पानी, तो इस तरह से हमने इसको कैटेगराइज किया है। तो भाई ये सब चीजें कौन कर रहा है, तो इसका भी कैटेगरी हमने बना लिया है कि वाटर में देखो यूरिहलाइन, यूरिहलाइन का मतलब क्या होगा कि tolerate wide range of salinity, मतलब वो मीठे पानी में भी रहेगा, ब्लैकिश वाटर में भी रहेगा, और भाई सी वाटर में भी रहेगा, तीनों टाइप के पानी में वो खुद को एडजस्ट कर लेगा। तो ये कौन हो गया, यूरिहलाइन हो गया। ओके, इसका एग्जांपल देखो मैंने तुम्हारे लिए निकाल के रखा है, that is called the molly fish. ये मॉली फिश जो है ना, ये मीठे पानी में भी रह लेती है, ब्लैकिश वाटर में भी रह लेती है, सी वाटर में भी ले लेती है। So that is the example of molly fish. को भाई स्टार करके रखना, क्वेश्चन आया तो हमको पता चलना चाहिए, सब चीजों के लिए हमने रेडी होना चाहिए। स्टेनोहलाइन मतलब क्या चीज होती है, स्टेनोहलाइन मतलब नैरो रेंज ऑफ सैलिनिटी। भाई ऐसा बंदा जो narrow temperature sorry narrow salinity को ही सस्टेन रहेगा। अगर हमने उसको, वो ब्लैकिश वाटर में रह रहा है, अगर हमने उसको सी वाटर में डाल दिया या सी वाटर से निकाल के हाइपर सैलिन, तो वो मर जाएगा। क्योंकि क्या वहां पे क्या हो जाएगा, उसका सैलिनिटी बॉडी एडजस्ट कर नहीं पाएगी। वहां पे जो भाई नमक का परसेंटेज है वो ज्यादा है, उसके बॉडी में वो नहीं एडजस्ट हो रहा है, तो बेचारा डेथ हो जाएगा। तो भाई सिंपल बात है, स्टेनोहलाइन का क्या, गोल्ड फिश, गोल्ड फिश को मीठे पानी से लेके समंदर के पानी में डाल दो, फट से मर जाती है, हमको पता ही है ये, हम तो इसको पालते भी है। ओके, सो हमको पता है, लेकिन मॉली फिश के बारे में बहुत बार पता नहीं होता है। तो इसका एग्जाम्पल भाई एकदम स्टार करके रखना कि एक होता है यूरीहलाइन, दूसरा होता है स्टेनोहलाइन। तो इसका क्या है भाई, सैलिनिटी के ऊपर डिपेंड है कि भाई कितना नमक है पानी के अंदर। डन हो गया। अभी देख लो इसको मैंने बहुत अच्छे से तुम लोगों को बता दिया, कर लेना इसको बस। ओके, अभी लाइट वाला फंडा आ गया, तीसरा अबायोटिक फैक्टर क्या, अभी लाइट है। अभी लाइट तो हमको पता है, हमारे पास एक ही सोर्स है लाइट का धरती के ऊपर, क्या है भाई, सन। सन के ऊपर से ही हमारे पास क्या आ रहा है, जो भी कुछ एनर्जी है वो हमारे पास सन से ही आती है। सन से ही हमारे प्लांट जो है फोटोसिंथेसिस कर रहे हैं, फोटोसिंथेसिस करके खुद का खाना बनाते हैं, फिर हम तो हेटेरोट्रॉप है उनके ऊपर डिपेंड है। तो सभी ये चीजें लाइट के ऊपर डिपेंडेंट है। तो लाइट के हिसाब से भी हमारे बॉडी में चेंज होते रहता है। सो डायूर्नल एक वर्ड है, इसका मतलब क्या होता है भाई, डेली।
ये ध्यान में रखना, ये हार्ड हार्ड वर्ड होते हैं, बुक के अंदर कुछ नहीं मीनिंग होता है, एकदम सिंपल है। क्या डेली बताया इन्होंने कि daily and seasonal variation with light intensity. भाई लाइट के हिसाब से खुद के बॉडी में डेली में चेंजेस कर रहे हो या सीजनल चेंजेस कर रहे हो, बस इतना ही है इसमें अंदर। तो जैसे जैसे पता है फोटोसिंथेसिस वाला कंसेप्ट है और लाइट वाला है, ठीक है। तो चलो आगे चलते हैं अभी। This is the last biotic component that is called as the abiotic component, जो हम बात करने वाले हैं सॉइल के बारे में। Okay, this is the last one. और इसमें बहुत सारे कंसेप्ट है और यहाँ पे बच्चे मतलब यूजुअली कंफ्यूजन वाला पार्ट जो होता है वो सॉइल के अंदर होता है कि सर ये कंफर्म क्या है, रेगुलेट वाला चीज क्या है, हाइबरनेशन क्या है, एस्टिवेशन क्या है। तो चलो एक बार इसको थोड़ा सा मैं डिटेल भी बता देता हूँ और आराम से बता देता हूँ कि आपको समझ में आ जाए। देखो अभी सॉइल क्या है, सॉइल हम लोगों को पता है, जैसे हमारे महाराष्ट्र में there is a very famous saying कि हर 10-10 किलोमीटर के बाद मिट्टी बदलती रहती है, लोगों का खान पान बदलता रहता है। Okay, so that is the basic thing कि हमारे यहाँ पे जो सॉइल का स्ट्रक्चर है it is different. Okay, properties जो है सॉइल की वो डिफरेंट हो जाती है। सॉइल का बेसिकली जो ग्रेन साइज हो गया, जो भी कुछ चीजें हैं they are changing. Okay, percolation हो गया, वाटर होल्डिंग कैपेसिटी हो गया। परकोलेशन मतलब क्या, जो पानी अंदर जाने का कैपेसिटी है, ओके, सॉइल के अंदर से वो सब कुछ, that is called the percolation. Okay, ये ध्यान में रखना परकोलेशन वर्ड का मीनिंग, मतलब भाई जो भी रेन ड्रॉप गिर रहा है या कोई वाटर सोर्स से पानी जा रहा है तो <coughs> पानी जमीन के अंदर जो जाने का कैपेसिटी होता है उसको हम बेसिकली परकोलेशन बोलते हैं। या फिर दूसरा होता है वाटर होल्डिंग कैपेसिटी, पानी को जो मिट्टी है वो कितना पकड़ के रख रही है, that is also called the water holding capacity. Soil का कंपोजिशन क्या है, इसके अंदर भाई कितना सारा जो भी माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की बात करते हैं या माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की बात करते हैं, नाइट्रोजन परसेंटेज कितना है, फास्फोरस कितना है, ये सभी जो चीजें हैं that is the whole thing, इसके बारे में हम बात कर रहे हैं। ओके, उसका कैपेसिटी कितना है। फिर हम बात क्या करते हैं भाई कि उसका पीएच, मिनरल कंपोजिशन, टोपोग्राफी क्या है। Okay, that is all things अब रिलेटेड विद the soil. अभी सॉइल के अंदर कुछ बेसिक और बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट आती है सीईटी के लेवल से। ओके, कि जो चीजों के ऊपर अक्सर क्वेश्चंस आते हैं और sometimes the student gets confuse कि ये चीज क्या है। अभी देखो यहाँ पे कंसेप्ट आती है होम्योस्टेसिस की। देखो ध्यान से समझना, ये मैं बोल देता हूं तुम लोगों को कि ये होम्योस्टेसिस है क्या। जैसे हमने यहां पे राइट डाउन किया है कि maintain constant internal environment. Okay, अभी इसका मतलब क्या होता है, देखो ह्यूमन बीइंग के हिसाब से मैं बोल देता हूं, जितने सारे हमारे ह्यूमन क्या बॉडी है वो हमारा ह्यूमन का टेम्परेचर कितना है, 37 डिग्री सेल्सियस है। हाँ सर, ये तो तुम सभी लोगों को पता है। अभी ये जो हमारे बॉडी के बहुत सारे एंजाइम्स है, हमारे बॉडी के अंदर बहुत सारी बायोलॉजिकल एक्टिविटीज होती रहती है, तो एंजाइम्स वर्क करने के लिए रिएक्शंस हो रहे, भाई सेल है, सेल कुछ ना कुछ करते रहेगा, खाना खा लिया उसको डाइजेस्ट करेगा, बहुत सारी चीजें होती है बॉडी के अंदर। तो ये जो भी एंजाइम्स हमारे बॉडी में है, जो भी अबंडेंट एंजाइम्स है, उनको रेगुलेट होने के लिए एक ऑप्टिमम टेम्परेचर की जरूरत होती है।
ओके, तो जैसे हमारे समझो ऐसे पकड़ लो कि हमारे बॉडी के टेम्परेचर एंजाइम्स जो है वो 25 डिग्री सेल्सियस पे काम कर रहे हैं, तो अगर ये फिर 35 होंगे तो काम नहीं करेंगे क्या? करेंगे, हमको पता है समर के टाइम में फिर भी हम चलते रहते हैं। सो that is ये जो एडजस्टमेंट बॉडी खुद के साथ बना रही है with respect to external environment, मतलब भाई एनवायरनमेंट में कुछ भी हो लेकिन अंदर कुछ गड़बड़ी नहीं होना चाहिए। So that particular concept is called as the homeostasis. Okay बच्चों एकदम शांति से समझ लेना क्या बोला मैंने। ओके, लगे तो रिपीट करके थोड़ा सा देख लेना। Maintain constant internal environment. Okay, अगर भाई बाहर का चेंज भी हो रहा है तब भी, ओके, मतलब अगर एक्सटर्नल चेंजिंग भी है तब भी, ओके, ये ध्यान में रखना, अगर एक्सटर्नल चेंज भी हो रहा है तब भी इंटरनल को पकड़ के रखो। So that is called as the homeostasis. एकदम सिंपल और सही लैंग्वेज में बोल रहा है। ओके, ध्यान से समझ लो। That is, अभी इसके अंदर बहुत सारे कंसेप्ट आ रहे हैं भाई, कौन कौन से, चलो आ जाओ देख लेते हैं एक बार। तो फर्स्ट कंसेप्ट आता है भाई रेगुलेट का। ओके, रेगुलेशन का मतलब क्या होता है? Maintain homeostasis. अभी होम्योस्टेसिस हमको पता चल गया, बाहर कुछ भी हो अंदर कुछ नहीं होना चाहिए, अंदर का सभी सिस्टम एकदम प्रॉपर चलना चाहिए, ब्रेन फंक्शन करना चाहिए, हार्ट, लीवर, किडनी, सभी चीजों ने प्रॉपर तरीके से काम करना चाहिए। So that is the fundamental. मतलब ये जो होम्योस्टेसिस है इसको भाई मेंटेन रखना चाहिए, मतलब ये बाहर से रेगुलेट करते हैं हम बॉडी। अगर बाहर के कुछ इंटरनल कंडीशन चेंज भी हो रही है तब भी हमारा बॉडी टेम्परेचर मेंटेन ही रहता है। जैसे तो नहीं कि हम अगर समर के टाइम में बाहर 45 है तो बॉडी 45 चला जाएगा, ऐसा नहीं, बॉडी चलेगा उतना 37 पे ही चलेगा। Okay, that is the point. Constant osmotic gradient, ये भी हमारा बॉडी मेंटेन करता है, मतलब एक्सटर्नल में चेंजेस हो रहे हैं लेकिन बॉडी खुद को एडप्ट कर रही है, मतलब हमारा सर्वाइवल एबिलिटी ज्यादा है, इसकी वजह से हम इस प्लेनेट पे टिके हुए हैं, नहीं तो कब के खत्म हो जाते, ऐसे डायनासोर के जैसे। अभी तो रात चल रहा है हमारा। ओके, तो that is the point. So that is called as the regulate. Regulate मतलब क्या? मेंटेन होम्योस्टेसिस। भाई होम्योस्टेसिस को हम पर्टिकुलरली मेंटेन कर रहे हैं। ओके, अभी इसमें और दो कंसेप्ट आते हैं, कौन से आते हैं भाई? थर्मो रेगुलेशन और osmo regulation. Okay, thermo regulation किससे, जैसे वर्ड ही मीनिंग कर रहा है कि थर्मो रेगुलेशन मतलब टेम्परेचर से रिलेटेड है। ओके, और ऑस्मो रेगुलेशन मतलब ऑस्मोटिक कॉन्सेंट्रेशन से, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ अभी देखो ऑस्मोटिक कॉन्सेंट्रेशन मतलब क्या भी जो भी बॉडी का ऑस्मोटिक कॉन्सेंट्रेशन है उसको मेंटेन रख रहे हैं और टेम्परेचर को भी मेंटेन रख रहे हैं। अभी अभी मैंने बोला बाहर कुछ भी टेम्परेचर हो भाई अंदर का सही होना चाहिए, दैट इज द फंडामेंटल. उसी कंसेप्ट को हम बोलते हैं रेगुलेट। ओके, अभी कंफर्म का क्या चीज है कि भाई जो मेंटेन नहीं कर पा रहा है, मतलब अगर बाहर कोई चेंजेस हो रहा है तो वो खुद के बॉडी को वैसे चेंज नहीं कर पा रहा है। ओके, तो वो अब ऐसे भी बहुत सारे organism है कि जो खुद के बॉडी को मेंटेन नहीं कर पाते, उनका बॉडी एडेप्टेबल नहीं है कि बाहर के एनवायरनमेंट अगर चेंज हो रहा है तो उनको खुद को फिर एडेप्ट करने में तकलीफ जाती है, तो वो कैसा करते क्या है ऐसे चीजें है। तो इन सभी ऑर्गेनिजम्स और एनिमल्स को या जो भी कोई स्पेसीज हो उनको हम डाल देते हैं कंफर्म में, मतलब they can not maintain homeostasis, एकदम simple. Okay, that is called as the होमियोस्टेसिस, ओके, जो होमियोस्टेसिस को मेंटेन नहीं कर पा रहे हैं। ओके, तीसरा वाला चीज है क्या है भाई, अगर कोई organism भाई होमियोस्टेसिस मेंटेन नहीं कर पा रहा है लेकिन फिर भी जिंदा रहना चाहता है, करेगा क्या? तो करेगा क्या, अभी समझो एक टाइगर की बात ले लो, टाइगर की बात ले लेते हैं, टाइगर का है लेकिन जंगल में उसको खाने के लिए कुछ नहीं बचा है, पीने के लिए पानी नहीं बचा है, करेगा क्या? दूसरे जंगल में चला जाएगा। So that is the concept, migrate कर लेगा, मतलब जो भी स्ट्रेसफुल कंडीशन है वहां से चला जाएगा और जहां पे उसके लिए स्पेसिफिक एडेप्टेबल एनवायरमेंटल कंडीशन है वहां पे जाके सेट हो जाएगा। जैसे बहुत बार हम भी ऐसा करते हैं, जब हमको स्ट्रेस आता है ना, जब कोई टॉपिक हम पढ़ रहे हैं, तो जैसे फिजिक्स हो गया, कोई मैथमेटिक कैलकुलेशन हो गया, वैसे बायो के साथ तो बच्चों का होता नहीं, बट कोई कोई बच्चे होंगे ऐसे जो इनको बायो बेसिकली बोर लगता हो, लेकिन होता नहीं है, 90% बच्चे बायो को लाइक he करते हैं। ओके, आप भी कर ही दोगे, सो नॉट टू वरी। तो जब ऐसा हम पढ़ रहे होते हैं सो ये हमारे साथ चीजें होती है, तो हम उसको क्या रख रहे थे भाई, जब हमारे ऊपर स्ट्रेस आ जाता है हम क्या करते हैं, उसको छोड़ देते हैं, अभी छोड़ देते हैं। सो वही सिंपल, जब भी कोई organism इस चीजों को मेंटेन नहीं कर पाता है, भाई बाहर का स्ट्रेस ज्यादा है लेकिन अंदर हम उसको झेल नहीं पा रहे, तो क्या करते हैं, सिंपल, organism मूव अवे, वो क्या करता है, उस सिचुएशन को छोड़ के भाग जाता है। वही होता है, बहुत सारे लोग भी ऐसा करते हैं लाइफ में, लेकिन करना नहीं, टिक के रहना दम पे, that is the point. Exam कितना भी टफ हो, टिक के रहो, स्कोर आएगा, that is the point. Okay, so organism move away easily from the stressful habitat, उसको हम बोलेंगे माइग्रेट। ओके, तो वो माइग्रेट हो जाएगा। और इसका last topic, what is it called as the suspend. भाई सस्पेंड में क्या है, देखो अभी सस्पेंड में क्या है भाई, हमको पता है बाहर का environmental temperature, pressure, osmotic gradient, ये सभी चीजें हमारे लिए अच्छी नहीं है। ओके, तो हम क्या करेंगे उस टाइम में, जैसे अभी मैं हूं, ओके, अभी मुझे पता चल रहा है कि जैसे अभी लॉकडाउन लग गया, देखो एकदम सिंपल बेस्ट एग्जांपल है अपने पास, सिंपल कोरोना टाइम हो गया, लॉकडाउन लग गया, सभी लोग घर में बिल्कुल कैद हो गए, कोई ऑप्शन नहीं बचा, जो बेचारा जॉब कर रहा है सब बंद, एवरीथिंग बंद। हमने क्या किया घर में, हमने घर में कुछ ना कुछ एंटरटेनमेंट चीजें बनाना सीख लिया, हमने रेसिपी सीखे, हमने घर वालों के साथ टाइम बताना सीख लिया, बहुत सारे किसी ने नए स्किल सीखे, किसी ने एक्सरसाइज करना चालू किया, तो बहुत सारी, कोई बच्चे पबजी पे लगे रहे। Okay, so that is the point of thing कि ये सब चीजें हम करते हैं। मतलब सस्पेंड मतलब क्या कि थोड़े टाइम के लिए रुक जाओ, जब तक ये सिचुएशन अच्छी नहीं होती तो थोड़ी देर के लिए खुद को संभाल लो और उस प्रेशर को थोड़ी देर के लिए सस्टेन करो। तो सिंपल इसका एग्जांपल क्या है, डॉर्मेंसी ऑफ सीड। जैसे सीड को लगता है, जैसे अभी प्लांट है, बहुत सारे सीड बना रहे हैं, ओके, लेकिन जब उनको लग रहा है कि अभी सीड के लिए जर्मिनेशन होने के लिए क्या लगता है, पानी लगता है, सॉइल लगता है, लेकिन अगर वो एनवायरमेंटल कंडीशन सही नहीं है, सीड ग्रो नहीं होगा, तो वो क्या करता है, बट डॉर्मेंट स्टेज में चला जाता है। दो महीने, चार महीने, पांच महीने कुछ नहीं करेगा, वैसे के वैसा ही मिट्टी में गिर के रह जाएगा। लेकिन जैसे ही बारिश की पहली बूंद आएगी तो वो क्या करेगा, एक प्लांट को बनाएगा। It's just like a bloom, वो ब्लूम करेगा। सो उसी को हम क्या बोलते हैं, सस्पेंड। मतलब भाई थोड़ी देर टफ टाइम है, रुक जाओ, रुक जाओ, फिर रॉक करेंगे। That is the point. अभी उसमें भी दो कंसेप्ट आते हैं, कौन से भाई, इसके ऊपर भी क्वेश्चंस आते हैं। क्या है? एक है हाइबरनेशन और दूसरा क्या है? एस्टिवेशन। हाइबरनेशन क्या चीज है? एकदम सिंपल, जो विंटर में हम भाई कंडीशन स्ट्रेसफुल है बहुत सारा है, तो भाई वो टाइम पे छुप जाना अंदर। तो ऐसे बहुत सारे एनिमल करते हैं। यहाँ पे एक एग्जांपल लिखा है पोलर बियर। जब देखो आर्टिक और अंटार्कटिक रीजन में बहुत सारी बर्फ गिर रही होती है ना विंटर टाइम में, तो जो पोलर बियर है वो क्या होता है, अपने डीप स्लीप में चला जाता है। मतलब वो क्या करता है, बस समर में खा पी लेगा और विंटर टाइम जैसे ही आएगा ना आराम से जाके रेस्ट करेगा, बाहर ही नहीं आएगा, क्योंकि उसको पता है बाहर का एटमॉस्फेयर अभी ठीक नहीं है उसके लिए। So that is called as the hibernation. मतलब क्या, विंटर टाइम में वो हाइबरनेशन में चला जाएगा। ये ध्यान में रखना, हाइबरनेशन का सीधा कनेक्शन विंटर से है, ओके, और एस्टिवेशन का सीधा कनेक्शन समर से है। एस्टिवेशन मतलब भाई टेम्परेचर ज्यादा है, तो भाई टेम्परेचर ज्यादा है तो ऊपरी सतह पे नहीं आने का, तो स्नेल एंड फिशेज ऐसा करते हैं, सिंपल बात है। तो इसको ध्यान रखने के लिए क्या है, एच डब्ल्यू, ये पासवर्ड ले लो, तुमको दे देता हूं, होमवर्क सब लोगों ने किया होता है, तो इससे कंफ्यूजन ही दूर हो जाता है कि जैसे ही हमको पता है हाइबरनेशन, तो ये समझ लेना विंटर से रिलेटेड है भाई, ओके। कैसे? एच डब्ल्यू मतलब हाइबरनेशन इज विंटर, एंड दूसरा ए एस, तो एस का कोई टेंशन है नहीं, aestivation is directly related to the summer, हो गया काम, ओके। तो कंफ्यूजन होने का कोई चांस ही नहीं बन रहा है यहाँ पे, so that is the point, okay. चलो आगे बढ़ते हैं।
बच्चों इसके बाद में हम लोग ने क्या एक चैप्टर के एक्चुअली One Shot lecture बनाना चाहते थे, लेकिन थोड़े सर हमारे ज्यादा नॉलेजेबल है इसलिए सर बहुत ज्यादा डेप्थ में पढ़ा रहे हैं। हम लोग क्या करेंगे, एक चैप्टर के दो पार्ट्स, ठीक है।
चलेगा, वैसे भी कर सकते हैं, बेस्ट वे।
तो बच्चों हम लोगों को कमेंट डालना है कि सर दो पार्ट में बनाए, एक पार्ट में बनाए, और कैसा लेक्चर, कैसा लेक्चर लगा है इसके ऊपर भी कमेंट आना चाहिए।
हाँ, ये आपके ऊपर डिपेंड है।
हमारे अनूप सर बहुत एक्सपीरियंस होल्डर टीचर है, आपको भी समझ में आता होगा बच्चों, है ना?
<laughs>
बिल्कुल। तो चलो बाय करते हैं, इसी के साथ इस वीडियो को करते हैं खत्म।
Yes sir, thanks a lot for the opportunity.
Thanks for visiting this channel and best luck. अगर बच्चों वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करना, चैनल को लाइक करना और शेयर करना।
चलो चलो, हाँ बच्चों आप,
जितना ज्यादा वायरल होगा उतने हमारे सर मोटिवेशनल के साथ पढ़ाएंगे।
हाँ ये तो बच्चों एकदम सही बोला सर ने कि जितने आपके लाइक और कमेंट आएंगे कि सर ऐसा करो वैसा करो, उतना हम हमको डेवलप, क्योंकि हम डेवलप किससे होते हैं बच्चों की आपके जो कमेंट आ रहे हैं, जो आपके लाइक्स आ रहे हैं, उसी से हम मोटिवेट हो रहे हैं।
बिल्कुल।
तो सिंपल सी बात है सर, एक लाइक धड़ाधड़ मार देना, बस बाजू वाले का भी मोबाइल लेके मार देना, पप्पा का मोबाइल लेके मार देना, मम्मी का मोबाइल लेके मार देना, बात खत्म हो गई, बस और क्या चाहिए।
चलो बाय, चलो thank you and best luck for your.
<laughs> चलो बाय बाय बच्चों।